नमस्का दोस्तों मैं विने दुबे मुंबई से मोधी जी कल फिर आये थे देश को संबोधित किया और वो दिव्यग्यान देखे चले गए जो आज तक किसी भी भारतियों को पता नहीं था क्या दिव्यग्यान देखे गए ये वाला धन्यवाद मोधी जी हमें तो पता ही नहीं था जुलाई में बारिश होती है और बारिश के बाद सर्दियां चालू हो जाएंगी और इसी बीच में तेवहार भी आता है हमें तो कल आपने बताया तब जाके पता चला और मुझे पूरी तरह से विश्वाज है देश के 135 करोड, 130 करोड आबादी को भी कल ही पता चला कि जुलाई में बारिशे होती है उसके बाद सर्दियां शुरू होती है आप लोग जिस तरह से देश चला रहे हैं और हर दिन एक नया नया मनुरंजन देश के सामने प्रस्तुत हो रहा है भले टिक टॉक बैन हो गया है तो क्या हुआ मोदी जी अभी भी है अपनी मन की बात कहने के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है देश में एक प्रधान मंत्री के तोर पे आप भले ही असफल रहे हो लेकिन देश की जनता को अपने मनुरंजन में बांधे रखने में आप से ज़्यादा सफल वेक्ती इस देश में इस धर्ती पर हो ही नहीं सकता है एक खुशकबरी आज मैं आप लोगों को देना चाहता हूं खास तोर पर के भारती जनता पार्टी के और उनके जो सोशल मीडिया के जो अंडभक्त हैं उनके लिए तो इतिनी बड़ी खुशकबरी है कि विचारे आज पूरी रात हो सो नहीं आज उसी बाबाजी ने अपना खडाओं निकालके, अपना जूता निकालके इनी अंदबक्तों के मूँ पे दे मारा है और इतना खाकारी दे बाबाराम देओ बूश्टर करके निकला है और ये बाबा राम्देओ खुद इसका आतना गौर्वांद्य मेह प्रप्रटी मारी है कि हमने कोई कोरोना की दवाई नहीं बनाएं विचारे इनको कोई हक नहीं है अंडबक्तों को इस तरह से गालियां खिलाने का ये तिनी महनत से आपका प्रचार प्रसार करते हैं और आप ही आके इनके मुँपे जूता मारके चले जाते हैं और उसके अंडबक्तों को हम जैसे जो लोग बैठे हैं वो तबियस से लेते हैं नकली इंसान हमेशा नकली ही होता है चाहे ओ किसी भी बेजभूशा में हो आपने कल भी देश को ब्योकूप बनाया था आज भी आप ब्योकूप बना रहे हैं और आने वाले कितने ही भविश्य तक आ दवाईया फरजी परजी समान निकालके आप देश की जनता को आईरुवेद और धर्म के नाम पे लूटते आए हैं बाबा रामदेव जी आपकी यह हकीकत अप देश के सामने हैं या आपने कोरोना की दवाई बनाई ही नहीं हैं और इसको देखते हुए कितने ही अंडभक अपने मूँ पे गिर गए बिचारे वो हम लोगों को कैसे जहल पाएंगे हम लोग तो तबियत से लेने वाले हैं अब तो उनकी हाला सोचल मीडिया पे देखने लायक होगी दूसरा आज जिस तरह से मोदी जी आके संबोधित करके चले जाते हैं हर एक मध्यम परवी लेकिन वो भूल जाते हैं कि बच्चों की स्कूल की फीस के लिए स्कूल से प्रेशर है वो भूल जाते हैं कि घर का भाड़ा देने के लिए मकान मालिक सर पे बैटा हुआ है वो भूल जाते हैं कि राशनवाले का बिल बकाया चल रहा है दोस्तों से मित्रों से उधार लेक परिवार के लोगों से उधार लेके रिष्टदारों से उधार लेके वो घर चला रहे हैं। उसके लिए कोई विवस्ताय मोदी जी नहीं कर पाते हैं। उनके घरों तक पहुँच गई है। और उसी का असर ये हुआ है कि भारती जनता पार्टी के कारे करताओं ने रस्ते पे उतर कर भारती जनता पार्टी का डीजल और पेट्रोल के भाव को लेके विरोध प्रदर्शन नाच्चते गाते हुए किया है। ये एक तरह से उनकी आ ने वह मोंता अधा दे सही, लेकिन उन भाशपा के कारे करताओं को ये समझ में आया है कि देश की जो लगान है वो गलत हातों में दी है। अभी तो ये शुरुआत है। आगे आगे देखिए ये जो महंगाई की जो मार है, बिजली बिल की मार है, आर्तिक तंगी की जो अह यह हर घर तक पहुंचेगा हर भारतियों को इसका एहसास होगा कि उन्होंने 2014 और 2019 में कितनी बड़ी गलती की है हम जैसे जो सामाजिक कारे करता है वो आप लोगों को जागरुप करते रहेंगे हमने बार बार आपको चिताया लेकिन आप अपने भक्ति में लीन थे अब आप के आपका विरोध प्रदर्शन देखेंगे कि जब आपके घरों में आग लगी है तब जाके आपकी आँखे खुली है हम यही नहीं चाहते थे कि आप लोगों तक यह बात पहुंचे यह जो दुख की दिकपल है यह जो गरीबी के पल है यह जो आर्थिक बोज है आप हम आपको जागरूख करते हैं अपने जान अपने परिवार को खत्रे में डालते हुए और मैं आशा करता हूँ कि आज नहीं तो कल देश की जनता यह जरूर समझेगी कि आप लोगों ने कितनी बड़ी गलती 2014 उसके बाद 2019 में की है अभी भी समय है चेच जाईए देश को बरबाद होने से बचा सकते हैं लेकिन उसके लिए आम जनता का सयोग की जरूरत है मैं आप लोगों को धन्यवात करना चाता हूँ जिन्होंने सयोग राशी भेज के उन गरीब दिवंगत परिवार के लोगों को राशन और भोजन उपलब्द कराने में हमें मदद की है मैं और ये राशन पहुचाया है और उसके लिए आप लोग उन तमाम लोगों को मैं धन्यवात करता हूँ जिन्होंने इसमें सयोग किया अगर अभी भी आप इसमें मदद करना चाते हैं तो आप हमारे पेटियम गूगल पे और फोन पे नंबर 9594394948 पर अपना अनुदान भे से किसी जरुरतमन परिवार को राशन और भोजन मिल सकता है अगर आप UPI ट्रांसफर करना चाते हैं तो यही नंबर है 9594394948 अब इसमें भेज सकते हैं मैं आप तमाम लोगों को धन्यवात करता हूँ और आशा करता हूँ यह जानकारिया आप सभी भारतिय तक पहुचाए करेंगे और इसी साथ में आगे भी इस तरह की चीज़े लाते रहूंगा आप लोग का साथ और प्यार इसी तरह बना रहें जै हिन जै महाराश्रा आपकी आवाज